Good morning student, twelfth accountancy की क्लास में आज हम कुछ ऐसे क्वेश्चन बताएँगे जिनमें मैनेजर का कमीशन दिया गया हो और पार्टनर्स का कमीशन दिया गया हो। देखिए, मैनेजर का कमीशन जब कोई थर्ड पार्टी व्यक्ति मैनेजर है तो उसका कमीशन कैलकुलेट करने का अलग तरीका होता है, उसकी एंट्री करने का। अगर हमारे पार्टनर को ही कुछ कमीशन दिया जाता है तो उसका एक अलग तरीका होता है। एक क्वेश्चन है, X and Y are partner with capital of रुपये एक लाख एंड अस्सी हज़ार रेस्पेक्टिवली। एक्स और वाई एक फर्म में पार्टनर हैं। देखिए, अब तक जो क्वेश्चन थे उनमें हमने कहा था स्टार्टेड ए बिजनेस, एंटर्ड कम्युनिस्ट, यानी वो शुरू और थी, ये पहले से ही विद्यमान है दोनों respectively on first April 2013 and their profit sharing ratio two ratio one. Interest on capital is agreed at the rate of twelve percent per annum और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिया जाता है twelve percent per annum. U is sorry Y is to be allowed an annual salary of छः हज़ार। The profit of the year ended इकतीस मार्च 2014 अमाउंटेड टू पचास हज़ार। यानी कि जो वाई को सैलरी दी जाती है सिक्स थाउजेंड और द और जो प्रॉफिट है इकतीस मार्च 2014 को वो फिफ्टी थाउजेंड है। Manager in entitled a commission of ten percent of the profit और मैनेजर लेता है लाभों में दस percent commission. Prepare profit and loss appropriation account and capital account. आप लाभ हानि समायोजन खाता यानी profit and loss appropriation account बनाना है और <coughs> Partners capital account. देखिए, सबसे पहले हमने लिखा है profit and loss account. Profit and loss account. देखिए, ये profit and loss account है, profit and loss appropriation account नहीं है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। इस साइड लिखा है डेबिट क्रेडिट, क्योंकि जो मैनेजर का कमीशन है वो लाभों पर परवार है। ये साझेदार का कमीशन है, अगर साझेदार का कमीशन यानी पार्टनर्स का कमीशन होता तो उसे हम profit and loss appropriation account में लिखते हैं। तो पहले एक प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाएँगे और उसमें लिखेंगे बाई बैलेंस बीडी। हमें पहले से प्रॉफिट का बैलेंस दे रखा है पचास हज़ार, उसके फिर लिखेंगे हम debit side to managers commission, manager का कमीशन पचास हज़ार का दस परसेंट बनता है पाँच हज़ार, और टू बैलेंस कैरी डाउन, और बैलेंस कैरी डाउन लिख देंगे पैंतालीस हज़ार। इस साइड का टोटल भी पचास हज़ार, इस साइड का टोटल भी पचास हज़ार, ये दे दिया मैनेजर कमीशन। उसके बाद अब ये जो लाइन लगाई हुई है उसके नीचे अकाउंट शुरू होता है profit and loss appropriation account. ये थोड़ा स्पेस कम होने की वजह से मैंने सेपरेट नहीं किया, नहीं तो ये अलग अलग होने चाहिए थे दोनों। अब हमने यहाँ लिखा है by profit and loss account पैंतालीस हज़ार। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कितना पैंतालीस, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से हमें ये प्रॉफिट मिला कितना है पैंतालीस हज़ार। टू सैलरी, हमने सैलरी दी वाई को छः हज़ार रुपये, वाई की सैलरी ऊपर लिखी गई थी, वाई सैलरी लेता है छः हज़ार। उसके बाद to interest on capital, interest on capital हमने एक्स को देना है बारह हज़ार रुपये, क्योंकि दस एक लाख रुपए उसकी कैपिटल है, ट्वेल्व परसेंट उसका निकालेंगे तो आएगा बारह हज़ार। वाई को इंटरेस्ट दे देना है अस्सी हज़ार, अस्सी हज़ार का ट्वेल्व परसेंट करेंगे तो बारह आठ छियानवे यानी नौ हज़ार छः सौ रुपये टोटल ये आ जाएंगे इक्कीस हज़ार छः सौ रुपये ये हमारे पास आ जाएंगे इंटरेस्ट के। उसके बाद इन दोनों को जोड़ो, इक्कीस छः सौ और छः हज़ार आ जाएगा सत्ताईस हज़ार छः सौ, पैंतालीस हज़ार से घटा देंगे, जो प्रॉफिट बच गए वो बचेंगे सत्रह हज़ार चार सौ। और उसके बाद लिख देंगे to profit transfer to X capital account ग्यारह हज़ार छः सौ और वाई कैपिटल अकाउंट पाँच हज़ार आठ सौ। ये जो लाभ हुए थे हम इनको टू रेशियो वन में बांट देंगे। यहाँ लिखेंगे सत्रह हज़ार चार सौ, सत्रह हज़ार चार सौ multiply by two divide by three, यानी कि जो रेशियो इनका टोटल कर लेंगे, टू रेशियो वन है, दो और एक तीन, तीन से काट देंगे, तीन पाँच पंद्रह, तीन आठ चौबीस अट्ठावन सौ आएगा। अट्ठावन सौ को दो से गुणा करेंगे तो दो हिस्सा लेता है एक्स, तो एक्स का आ जाएगा, एक से करेंगे तो अट्ठावन सौ आ जाएगा वाई का। उसके बाद बता बनाएंगे partners capital account. Partners capital account debit लिखें, credit particulars X Y, particulars X और वाई। बैलेंस कैरी डाउन, तो हमने पहले ही हमें कैपिटल के बैलेंस दिए गए हैं, एक्स की कैपिटल है एक लाख और वाई की कैपिटल है अस्सी हज़ार। ये कैपिटल के बैलेंस हमने यहाँ लिख दिया एक लाख अस्सी हज़ार, मतलब एक्स का एक लाख वाई का अस्सी हज़ार। बाई सैलरी, सैलरी वाई की लिख दी छः हज़ार, एक्स को तो लेता ही नहीं। By interest on capital, interest on capital X को मिला बारह हज़ार और वाई को मिला नौ हज़ार छः सौ। उसके बाद लिख दिया by profit and loss appropriation account, profit and loss appropriation account से इनके लाभ इससे आए एक्स के ग्यारह हज़ार छः सौ और वाई के पाँच हज़ार आठ सौ। इनका टोटल कर देंगे, इसका एक लाख तेईस हज़ार छः सौ और इसका आएगा एक लाख एक हज़ार चार सौ। इस साइड लिखने का कुछ है ही ना, ड्राइंग है ना इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है, सीधा लिख देंगे टू बैलेंस कैरी डाउन, यानी कि इनकी कैपिटल के बैलेंस हो गए एक लाख तेईस हज़ार छः सौ और एक लाख एक हज़ार चार सौ। उसके बाद नीचे लिखा है एक लाख तेईस हज़ार छः सौ, एक लाख एक हज़ार चार सौ, ये टोटल कर दिया। ये क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है, देखिए Y E and Z are partners with capital of रुपये पच्चीस हज़ार and twenty five thousand and fifteen thousand respectively on first April दो हज़ार तेरह। Each partner is entitled to 9% interest on his capital. Z entitled to a salary of रुपये सिक्स थाउजेंड पर एनम। प्रत्येक व्यक्ति यानी प्रत्येक पार्टनर नाइन परसेंट की रेट से इंटरेस्ट लेता है अपनी कैपिटल पर, और जेड है वो छः हज़ार रुपये सैलरी चाहिए। टुगेदर विद इसके साथ ही एक commission of six percent net profit, इसके साथ एक कमीशन लेता है सिक्स परसेंट Net profit remaining after deducting interest on capital and salary after charging his commission. यहाँ ये बात बहुत महत्वपूर्ण है, क्या लिखा है? आफ्टर चार्जिंग his commission. कुछ एक क्वेश्चन में लिखा होगा बिफोर चार्जिंग his commission, यहाँ लिखा है after charging his commission. The profit for the year ended इकतीस मार्च 2014 before making any of the above mention adjustment amount to तीस हज़ार आठ सौ। उपरोक्त समायोजन करने से पहले हमारे पास प्रॉफिट थे तीस हज़ार आठ सौ। Partner capital account I sorry partner capital account पहला है, पार्टनर कैपिटल अकाउंट बनाने when capital are fixed और when capital are fluctuating. Profit देखिए फ्लक्चुएटिंग के तो सारे बना दिए, परिवर्तनशील पूंजी खाते के तो सारी कैपिटल अकाउंट हमने अब तक बनाए हैं। अब अब की बार हम फिक्स कैपिटल अकाउंट के बनाएँगे। हमने लिखा profit and loss appropriation account debit credit by profit and loss account. Profit and loss account का बैलेंस दिया गया है तीस हज़ार आठ सौ और इस साइड में हम लिख दिया तीस हज़ार आठ सौ, क्योंकि हमारे पास ना तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग दे नहीं रखा, केवल प्रॉफिट लिखा जाता तीस हज़ार आठ सौ और इस साइड का टोटल भी है तीस हज़ार आठ सौ। इस साइड लिखेंगे to interest on capital. Interest on capital दिया जाता है नाइन परसेंट, ऊपर लिखा था कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ले देते हैं सभी पार्टनर को नाइन परसेंट, तो पच्चीस हज़ार का नाइन परसेंट निकालेंगे तो बाईस हज़ार पाँच सौ, और जेड का निकालेंगे यानी कि पंद्रह हज़ार का नाइन परसेंट तो तेरह हज़ार पाँच सौ, ये आ जाएगा छत्तीस सौ रुपये। और to salary B, to salary bracket में लिख दिया बीज या बीज सैलरी लिखते हैं, बी लिख कर एफ स्टॉप एस लगा के सैलरी आ जाएगी छः हज़ार। To B's commission, B's commission निकालने के लिए क्या करेंगे, तीस हज़ार आठ सौ इस साइड का टोटल तीस हज़ार आठ सौ में अब तक के घटा लो, जब अब तक के इनको घटाएँगे तीन हज़ार छः सौ और छः हज़ार यानी नौ हज़ार छः सौ घटाएँगे तो अब तक घटाने के बाद हमारे पास अमाउंट आ जाएगी इक्कीस हज़ार दो सौ। परसेंट कमीशन कितने परसेंट देना है, छः परसेंट, छः परसेंट कमीशन, तो छः परसेंट हम कितना लिखते हैं, मल्टीप्लाई बाई छः डिवाइड बाई हंड्रेड, लेकिन हमने लिख दिया मल्टीप्लाई बाई छः डिवाइड बाई यानी multiply by six divide by one hundred six, यानी सिक्स को हंड्रेड में जोड़ दिया। क्यों जोड़ दिया, क्योंकि यहाँ लिखा है after charging his commission, after charging his commission. अगर यहाँ लिखा होता बिफोर चार्जिंग, ये ध्यान रखना बिफोर चार्जिंग, अगर बिफोर चार्जिंग लिखा होता तो हम क्या करते, सिक्स अपॉन हंड्रेड। अगर आफ्टर लिखा है तो हंड्रेड में ये इंटरेस्ट रेट जोड़ के लिखा जाता है। जब इसको काटेंगे एक सौ छः दूनी दो सौ बारह, ऊपर आ जाएगा दो सौ, दो सौ की और छः की गुणा करेंगे तो आ जाएगा बारह सौ, यानी कि बारह सौ रुपये हमारे पास अमाउंट इंटर ये आ जाएगा इसका कमीशन। अब यहाँ तक के जोड़ लो, यानी कि इक्कीस हज़ार दो सौ में से बारह सौ और घटा दो, ये कमीशन दे दिया। जो नेट प्रॉफिट बच गए वो बच गए बीस हज़ार। यहाँ लिख देंगे to profit transfer to Y's capital account, to profit transfer to Y's capital account. Y's capital account में दस हज़ार गए और टू जेड्स कैपिटल अकाउंट दस हज़ार, क्योंकि यहाँ कहीं भी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इस क्वेश्चन में दे नहीं रखा है कि जो profit sharing ratio, profit sharing ratio इस क्वेश्चन में दे नहीं रखा है, और दे नहीं रखा है तो किसी भी अनुबंध के अभाव में वन रेशियो वन होता है, वन रेशियो वन में हमने बांट दिया। ये तो था profit and loss appropriation account. अब देखिए when capital are fluctuating यानी परिवर्तनशील पूंजी खाते हो, तो अब तक जो हमने बनाए हैं वो परिवर्तनशील पूंजी खाते ही बनाए लास्ट क्वेश्चन में सभी में। अब फिक्स पूंजी खाता होगा, उसमें क्या है कि देखिए अगर मैं लास्ट क्वेश्चन को एक बार आपके सामने लाता हूँ तो शुरू में देखिए इनकी कैपिटल कितनी थी, एक लाख और अस्सी हज़ार। साल के अंत में कितनी हो गई, एक लाख तेईस हज़ार छः सौ और एक लाख एक हज़ार चार सौ, यानी कैपिटल बदल गई। इनकी कैपिटल बदलेगी नहीं, एज इट इज़ रहेगी। तो देखिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे बाई बैलेंस ब्रॉड डाउन, यानी कि जो पूंजी के बैलेंस थे वो ब्रॉड डाउन, हम जो Partners capital account लिखा, Partners capital account में हमने क्या लिख दिया, बाई बैलेंस बीडी पच्चीस हज़ार पंद्रह हज़ार। इनको क्या करेंगे, इस साइड से उठा के दूसरी साइड लिख देंगे टू बैलेंस कैरी डाउन, और इनके बैलेंस अब भी कितने हैं, कुछ ऐड और कोई एंट्री नहीं लिखी इसमें, क्या लिख देंगे टू बैलेंस कैरी डाउन पच्चीस हज़ार और पंद्रह हज़ार। इस साइड का भी टोटल पच्चीस हज़ार पंद्रह हज़ार, इस साइड का टोटल भी पच्चीस हज़ार पंद्रह हज़ार। ये अकाउंट बनाना था, तो ये तो बड़ा आसान है, कुछ नहीं करना। एक बार बैलेंस भी जो दे रखा है वो उठा के लिखना है, क्रेडिट साइड डेबिट साइड में एक बार उसको लिख देंगे टू बैलेंस कैरी डाउन। अगर ये परिवर्तनशील पूंजी खाते होते, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल होती, तो ये सारी एडजस्टमेंट अब लिखते, इसमें लिखा नहीं लेकिन उन्हें लिखना। उसके लिए हम अब क्या बनाएंगे, partners current account, partners current account, debit credit लिखेंगे, पर्टिकुलर्स वाई जेड, पर्टिकुलर्स वाई और जेड। सबसे पहले लिखेंगे capital account में लिखते थे अब तक by interest on capital, X Y को मिला बाईस हज़ार पाँच सौ और जेड को मिला तेरह सौ पचास और ये बाईस सौ पचास। बीस बाई सैलरी बी, बी को सैलरी मिली छः हज़ार, बाई commission B, B को कमीशन मिला बारह सौ, ए को कुछ नहीं मिला। By profit and loss appropriation account, दोनों को लाभ कितने मिले दस दस हज़ार। इनकी इस साइड के टोटल कर लेंगे, बारह हज़ार दो सौ पचास तो आ जाएगा वाई का और अठारह हज़ार पाँच सौ पचास आ जाएगा जेड का। अब इनको लिख देंगे side to balance carry down बारह हज़ार दो सौ पचास और अठारह हज़ार पाँच सौ पचास। इस साइड का टोटल आ जाएगा बारह हज़ार दो सौ पचास और अठारह हज़ार पाँच सौ पचास। ये क्वेश्चन था। अगर इसमें दिया होता परिवर्तनशील पूंजी खाते बनाने हैं, फ्लक्चुएटिंग capital account बनानी है, तो हम क्या करते, ये जो नीचे Current account में जो डाटा लिखे हैं ये सारे उठा के इस capital account में ही लिख देते।